हेलो दोस्तों, welcome to my channel Khana Khazana with Shikha.
Upma बनाने के लिए एक कटोरी सूजी ली है। सूजी को हल्का भून लेंगे। एक कढ़ाई ली है, इसमें आप सूजी डालेंगे। सूजी को कंटिन्यू चलाते हुए पाँच मिनट तक भूनेंगे।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर दें, बेल बटन ज़रूर दबाएं।
सूजी भूनते समय गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं सूजी को भूनते हुए। अब इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। कुछ मैंने हरी सब्जियां ली हैं, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर, हरी मटर। थोड़े से मैंने काजू लिए हैं, थोड़े से मूंगफली के दाने, एक छोटा चम्मच राई ली है, नमक लिया है स्वाद अनुसार, चार पांच करी पत्ता लिया है, एक हरी मिर्ची ली है, उसको बारीक काट लेंगे। जिस कटोरी से मैंने सूजी ली थी उसी कटोरी से मैंने ढाई कटोरी पानी लिया है। पानी को गैस पे गर्म होने के लिए रख देंगे। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे, जिससे कि ये धीमे धीमे पानी गर्म हो। उपमा में गर्म पानी ही पड़ता है। उसी कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे। अब इसमें काजू और मूंगफली के दाने डालेंगे, इनको रोस्ट कर लेंगे। काजू और मूंगफली के दाने रोस्ट हो गए हैं। अब इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसी घी में हम राई को डालेंगे, राई को तड़कने देंगे। अब इसमें करी पत्ता भी डाल देंगे, हरी मिर्ची डालेंगे, प्याज भी डाल देंगे। प्याज को ब्राउन होने तक भूनेंगे। प्याज को कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे, जिससे कि प्याज हर तरफ से ब्राउन हो जाए। प्याज ब्राउन हो गया है। अब इसमें गाजर डालेंगे, मटर को भी डाल देंगे। इनको हल्का सॉफ्ट करेंगे। जब सब्जियों को सॉफ्ट करेंगे तो गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। गाजर और मटर हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें शिमला मिर्च डालेंगे, इसको भी हल्का सॉफ्ट कर लेंगे। सारी सब्जियां सॉफ्ट हो गई हैं। अब इसमें टमाटर को डालेंगे।
नमक भी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। टमाटर हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें सूजी डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें गरम किया हुआ पानी डालेंगे और सूजी को कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे कि इसमें कोई गांठ ना बने। गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे, लो फ्लेम पे ही उपमा पकाएंगे। उपमा को इस तरीके से चलाते रहेंगे। उपमा काफी थिक हो गया है। अब इसमें काजू और मूंगफली के दाने डाल देंगे। एक चम्मच बटर भी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे, इसको भी मिक्स कर लेंगे। सारी चीजें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब उपमा को एक प्लेट में निकाल लेंगे। उपमा सर्व करने के लिए तैयार है। आप अपने घर में बनाइए। मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.